इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें सबसे पहले ब्लाउस की कटिंग करनी है ब्लाउस की कटिंग आपको अपने मेजर्मेंट के अगॉर्डिंग करनी है यह हम एक साल की बेबी के लिए बना रहे हैं तो इसकी टोटल लंबाई जो मैंने रखी है वो है 10 इंच और चेस्ट का फूर्थ पार्ट हमने लिया है 6 इंच और 2 इंच एक्स्रा लिया है यानि 8 इंच आर्म होल के लंबाई हमने 4 इंच रखी है और गले की जो लंबाई है वो है हमारी यहां से तीन इंच पर हमने कटिंग के थी, सिलाइक करने के बाद यह सारे तीन इंच पर आ गई है, इसके बाद हमने टोटल जो नेक के कटिंग के थी, वो के थी फाइप इंच पर, यहां से यहां तक टोटल हमारी फाइप इंच थी, नेक हमने तीन इंच पर लिया था शिलाई करने के बाद ये साड़े तीन इंच पर आ गया है तो इसी तरह से आपको भी ब्लाउस पार्ट की कटिंग अपने मेजर्मन के कॉर्डिंग करनी है इसके बाद हम एक यलो कलर का लैस लेंगे और तीन इंच की दूरी माग करते हुए हम इसे कट कर लेंगे इसके बाद हम स्टूइ थागे की मदद से इस तरह से इस बर सिलाई लगाएंगे और एक फ्लावर रेडी करेंगे सबसे पहले हम इसे पक्का कर लेंगे इसके बाद अब हम इसमें फ्लावर रेडी करेंगे तो फ्लावर बनाने के लिए हम इस तरह से इसमें शिलाई लगाते जाएंगे तो देख लीजिए मैं कैसे कर रही हूँ आपको भी इसी तरह से करनी है कि इस तरह से बनने के बाद हम इस तरह से दोनों पॉइंट को जोइंट कर देंगे तो देख लेजिए मैं कैसे जोइंट कर रही हूं आपको भी इसी तरह से करनी है तो यह देखिए इस तरह से एक फ्लावर रेडी हो जाएगा इसके बाद हम ब्लाउच पाट को इस तरह से खोल लेंगे और जहाँ जहाँ भी आपको इस फ्लावर को लगाना है वहाँ पर हम इस तरह से चौक से निसान बना लेंगे तो यह देखिए इतनी चगह उपर हमें इस फ्लावर को लगाना है तो मैंने माक कर लिया है अब हमने जो फ्लावर रेडी किया था उसी इस तरह से हमने जो माक किया था उस पर सुविधागा की मदद से इसे लगा लेंगे इसके बाद हम इसे इस तरह से पलट कर पका कर लेंगे तो हमने इस पका कर लिया है अब हम यहां से धागे को कट कर देंगे तो यह देखिए फ्लावर हमारा लगके रेडी हो चुका है इसी तरह से हमें सारे में फ्लावर को बना के लगा लेना है मैं आपको एक और बना के दिखाती हूँ ताकि आपको और अच्छे से समझ में आ जाए तो लैस को हम सबसे पहले तीन इंच की दूरी पर कट करेंगे इस तरह से इसके बाद हम सुई धागे की मदद से इसी सील लेंगे सबसे पहले हम इसे पक्का कर लेंगे ताकि लेस्ट जो हमारा वो खुले नहीं अब हम इसे इस तरह से सिल लेंगे और एक फ्लावर रेडी करेंगे तो शिलाई हमारी कम्प्लीट हो चुकी है अब हम यहां से सुई को बाहर की और निकालेंगे इसके बाद हमें इस तरह से खीचते हुए इन दोनों पॉइंट्स को मिला के सिलाई लगा लेनी है तो देख लेजिए मैं कैसे सिलाई लगा रही हूँ आपको भी बिल्कुल इसी तरह से सिलाई लगा के एक फ्लावर रेडी कर लेना है अब हम इसे पक्का कर लेंगे तो ये देखिए फिर से हमारे एक फ्लावर रेडी हो चुका है अब हम इस फ्लावर को हमने जो ये निसान लगा था उस पर इस तरह से रखेंगे इस तरह से हम इस भी इसे अटैस्ट कर लेंगे अब हम इसे पलट कर पक्का कर लेंगे ताकि फ्लावर जो हमारा वो फिक्स हो जाए और वो खुले नहीं तो हमने इस पक्का कर लिया है अब हम यहां से धागे को कट कर देंगे यह देखिए दो फ्लावर हमने इसमें लगा के रेडी कर लिया है आपको इसी तरह से पूरे में फ्लावर को लगा के रेडी कर लेना है हमने साहरे में फ्लावर को लगा के रेडी कर लिया है इस पार्ट में हमने नहीं लगाया है क्योंकि ये हमारी सिलाई में दब जाएगी कलुक को इस तरीके से आएगा इस तरह से आप भी लेस्टे फ्लावर बना के एक बहुत ही सुन्दर सा ब्लाउस बना सकते हैं इसी आप लहंगे पे भी बना सकते हैं या फिर क्रॉप टॉप पे बना सकते हैं